Hello, welcome to Pratham IAS. तो इस पार्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं ईरान की मोर्टेलिटी पुलिस के बारे में। जी हाँ, जिसे हम एक तरीके से आप बोल सकते हो gasht e-Ershad भी बोलेंगे। तो देखेंगे इस पार्टिकुलर वीडियो में कि एक्चुअली ये जो मोर्टेलिटी पुलिस है इसकी फंक्शनैलिटी क्या है, इसको कब स्थापना की गई थी और अभी हाल ही में क्यों ये न्यूज़ में है। तो जैसे कि आप थंबनेल में देख रहे हो, ईरान मोर्टेलिटी पुलिस disbanded. और देखते हैं इस पार्टिकुलर वीडियो में कि एक्चुअली इसके पीछे बैकग्राउंड्स क्या है, कौन-कौन से इस पार्टिकुलर पुलिस फोर्स में सम्मिलित होती हैं। बट बिफोर स्टार्टिंग मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर हमारी वीडियोस आपको थोड़ी भी लगे कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारी कंटेंट अच्छी है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हम लोग और हम लेकर के आए आपको लिए एक एमसीक्यू क्विज है एडिटोरियल से रिलेटेड। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं regarding day N R L M, that is Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission. पहला स्टेटमेंट है क्या ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। दूसरा है क्या इसको लॉन्च किया गया था by the ministry of rural development. और थर्ड है महिला किसान संस्कर सशक्तिकरण परियोजना that is M K S P has been implemented under above prescribed scheme that is day N R L M. तो आपको बताना है इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग वीडियो के लास्ट में देखेंगे। तो जैसा आपको पता होगा कि ईरान में अभी महसा अमीनी जो कि इस पार्टिकुलर पुलिस फोर्स gasht e-Ershad के पकड़ने के बाद उनकी डेथ हो गई थी, और तब से जो प्रोटेस्ट चालू हुआ है स्पेशली कि जो हिजाब हम लोग नहीं पहनेंगे, जो डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे इशूज है रिलीजियस जिसको फोर्सफुली कहीं ना कहीं यहाँ पे अपनाने की कोशिश की जा रही है, तो महिलाएं जो है ईरान की वो बिल्कुल अब इस डेथ के बाद से जो है ना अगेंस्ट में था। और इवन रिसेंटली न्यूज़ ये आया कि वहाँ की जो सरकार है उसको अंततः बात प्रोटेस्टर की माननी पड़ी और वो लोग तैयार हो गए अपने इस हिजाब वाले कंट्रोवर्सी में कि हम देखेंगे इसको पार्टिकुलरली कि किस तरीके से ये सब अटायर पहननी चाहिए। तो चलते हैं डिटेल्स में। जैसे आप जानते हो कि gasht e-Ershad जो कि नेम है आपका official in Iran of morality force, और ये एक तरीके का फोर्स है जो न्यूज़ में क्या आया क्योंकि ये रिस्पॉन्सिबल था 22 इयर्स की जो महसा एमिनी थी उसके डाइड वाले सिचुएशन में, और उस टाइम पे क्या हुआ था आपको इसको disbanded किया गया था। और इसमें हुआ क्या था कि एलिगेडली उन्होंने बीटन किया था morality force ने, किसको, उस पार्टिकुलर ये जो आप सामने देख रहे हैं इनको, for incorrectly wearing the mandatory hijab. जी हाँ, ईरान में हिजाब मैंडेटरी था और वो कुछ इस तरीके से पहनी हुई थी जिससे लोगों को ऐसा लगा, पुलिस फोर्स को ऐसा लगा कि उनकी जो एक तरीके सैंक्टिटी है उसको यहाँ पे इम्पैक्ट आ रहा है, तो उन्होंने उसको डिटेन कर लिया और फिर एलिगेडली ऐसा बताया गया है कि उसको पीट करके महसा अमीनी की हत्या कर दी। तो जानते हैं कि जैसा आप देख रहे हो यहाँ पे ये जो gasht e-Ershad है, लिटरली अगर इसका आप ट्रांसक्रिप्शन नेम देखिएगा तो ये होता है as a guidance patrol and is widely known as the morality force. तो अगर आप वर्ल्ड वाइड देखिएगा तो इसे morality force बोलते हैं, बट अगर आप ईरान के रिगार्ड्स में देखिएगा तो इसे gasht e-Ershad बोलते हैं। ये एक यूनिट है ईरान के पुलिस फोर्स का। RevolutionaryGuard भी ये ईरान से जुड़ा हुआ है, जिसको इस्टेब्लिश किया गया था under former hardline president Mahmoud Ahmadinejad. इसके अंतर्गत इन्होंने इस पार्टिकुलर पुलिस फोर्स को इरशाद किया था। और ये जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है वो बोलते हैं कि इनका एक्टिविटीज जो है ना वो कहीं बाहर नहीं है, वो विद इन द कंट्री है, इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, ठीक है। और इसमें दोनों महिलाएँ और पुरुष दोनों इसमें एज ऑफिशियल्स हैं। और उन लोगों का कहना है सरकार का कि ये मोरलिटी लोगों की जो रिलीजियस तरीके से एक तरीके से आप बोल सकते हैं कंसर्न होना चाहिए, क्या वो गलत कर रहा है या नहीं, इस चीज़ों को यहाँ पे बेसिकली निगरानी रखा जाता है। अगर आप देखोगे कि इसको क्यों बनाया गया तो जैसा कि आप जानते हो कि हिजाब जो है एक बहुत ही सेंटिमेंटल चीज़ है आपको, और ईरान में इसको मैंडेटरी बना दिया गया था उन्नीस सौ तिरासी में, जब Iranian Revolution के ख़त्म होने के बाद उन्नीस सौ उन्यासी के बाद, ठीक है। A force was constituted to enforce the rules on morality and the public appearance of women. और ये कब हुआ था? In nineteen nineties. After the war broke out with Saddam Hussein of Iraq, ठीक है। The regime felt that the need to centralize its power and underline an Iranian national identity. और बेसिकली ये जो हिजाब की इशू था इन्होंने ऐसा बना दिया कि जो है ये पहचान होगी ईरान की। और ये कब, जब सद्दाम हुसैन जो वॉर चल रहा था ईरान और इराक के बीच में, और आप देख रहे हो बहुत बड़ा बॉर्डर यहाँ पे साझा करता है दोनों, ठीक है। और, और यहाँ पे जो है आपको पार्टिकुलरली ये जो रीजन दिख रहा है ना, ये वाली, ये पर्शियन गल्फ है आपको, ठीक है। और ये फिर गल्फ ऑफ ओमान है, और यहीं से आपको बेसिकली स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। अगर आप अभी देखोगे इसका फंक्शन, तो not only the enforcement of hijab but the implementation of either rules on public appearance. जैसा कि आपको पता होगा कि ये हिजाब पे ही नहीं, दिने दिन दिन ब दिन इसकी जो है ना इम्पोर्टेंस बढ़ती गई। और अब आप कहीं भी पब्लिक में कोई भी ऐसा स्पेशली रिलीजियस सेंटिमेंट को हर्ट करते हो, अपीयरेंस को किसी भी तरीके से, चाहे आप अपने आप बिहेवियर के द्वारा, कपड़े पहनने के द्वारा, तो ईरानियन ऑथराइजेशन के हिसाब से जो उनकी सरकार है उनके हिसाब से ऐसा इंटरप्रेट किया जा रहा है कि आप जो है ना शरिया जो मुस्लिम लॉ है उसको आप कर्टेल कर रहे हो, और उसके खिलाफ जो है ना ये पार्टिकुलरली जो आपका मॉरलिटी एक तरीके से पुलिस है वो कार्रवाई करेगी on the behalf of government authorities. और ऐसा देखा गया पिछले सप्ताह कि जब महसा अमीनी का डेथ हुआ था, प्रोटेस्ट इरप्ट हुआ पूरे ईरान में और एक्सपेंडेड करता गया from Tehran to various regions over the hijab controversy, ठीक है। और, और इसके साथ साथ आपको पता है कि पूरी दुनिया में भी हिजाब को लेकर के, इवन इंडिया में, ठीक है। और ये सब जो डेथ हुआ था वो कहीं ना कहीं लोगों में डिसट-, डिससेटिस्फैक्शन हो गया, ठीक है, स्पेशली यूथ जो वुमेन थी, और उन्होंने इस पार्टिकुलर मूव के खिलाफ जो है खूब बढ़ चढ़ के, स्पेशली जो मोरालिटी पुलिस है उसके खिलाफ खूब बढ़ चढ़ के जो है ना प्रोटेस्ट किया था, ठीक है। तो इसको अब हालांकि क्या कर दिया गया, आपको disbanded कर दिया गया है, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग अपने एमसीक्यू की तरफ। तो जैसा कि आप देख रहे हो it is a centrally sponsored scheme, तो गलत है, ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जो बेसिकली लाइवलीहुड को ऊंचा उठाने के लिए काम करता है। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, और उसके बाद जो है ना दूसरा और तीसरा ये सही है। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन होगा दैट इज़ बी। उम्मीद करते हैं सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में, प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए ताकि हमारी नोटिफिकेशन आपको सही समय पे मिलते रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।